दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं सुजलॉन एनर्जी के बारे में, जहां पर एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आ रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं सुजलॉन एनर्जी के लास्ट ट्रेडिंग परफॉर्मेंस के बारे में, जहां पर एक दशमलव एक प्रतिशत की तेजी हमें देखने को मिल रही है। लेकिन इसी बीच सुजलॉन को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि निफ्टी अल्फा 50 इंडेक्स की लिस्ट को यहां पर डिक्लेयर कर दिया गया है, जिसमें अडानी ग्रुप की टोटल चार कंपनियों को यहां पर एक्सक्लूड किया गया है इस लिस्ट में से, यानी कि बाहर निकाला गया है। लेकिन अगर टोटल कंपनियों की बात करें तो टोटल चौदह कंपनियों को इस लिस्ट से एग्जिट किया गया है, जिसमें सुजलॉन एनर्जी का नाम भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी बड़ी अपडेट्स हमें आते हुए देखने को मिल रही है। सुजलॉन एनर्जी को भी निफ्टी अल्फा 50 इंडेक्स से एग्जिट किया गया है, जिसके चलते कल के दिन हमें इस शेयर के अंदर भी सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। और यदि आपने सुजलॉन के अंदर खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं। साथ ही साथ ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर भी जो सुपर पावर यहाँ पर टारगेट लेकर चल रहे हैं हमारी इंडिया, उसके ऊपर भी कंटिन्यूसली वर्क देखने को मिल रहा है। 2023 के यूनियन बजट के अंदर 19,700 crore national green hydrogen mission को लेकर सैंक्शन किए गए हैं, जिसमें विंड पावर को लेकर भी काफ़ी बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ पर सुजलॉन एनर्जी जो कि एक मोनोपोली क्रिएट करता है विंड एनर्जी के मामले में, इसको उसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। वहीं CIP and Vivid to develop renewable energy project in India, तो यहाँ पर एक और बड़ी अपडेट्स हमें आते हुए देखने को मिल रही है ग्रीन एनर्जी को लेकर, जिसका बेनिफिट भी सुजलॉन को मिलने वाला है। साथ ही साथ Punjab unveils ambitious plan to go carbon neutral conserve energy, तो यहाँ पर एक स्टेट की तरफ से भी कंटिन्यूसली ग्रीन एनर्जी को अडॉप्ट करने के लिए काफ़ी बड़े एक्शंस लिए जा रहे हैं और उसमें विंड एनर्जी का भी काफ़ी बड़ा रोल होने वाला है। यदि आप एक स्मॉल अमाउंट से सुजलॉन के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप खरीदारी करने का मन बना सकते हैं।